Hey guys, what's up? My name is Arush. Welcome to the channel. How is everybody doing? Well, GPU की जो prices हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम हो गई हैं। बहुत ज़्यादा MSRP के करीब नहीं आया है, बट जो एक अंधाधुंध price चल रही थी उससे काफ़ी रिडक्शन अपने को देखने को मिला है। यहाँ पे बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसने GPU की price को बढ़ाया था और बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसने GPU की price को घटाया है। अभी जो घटी हुई price है, क्या ये कमिंग मंथ्स में सस्टेन होंगी और डिक्रीज होंगी, क्या होगी? चलो उसके बारे में मेरे पास कुछ न्यूज़ है, स्टार्ट करता हूँ वन बाय वन। सबसे पहली चीज़, GPU की जो price down हो रही है उसका सबसे बड़ा रीज़न है कि जो इथीरियम की price है वो थर्टी परसेंट डाउन चल रही है इस टाइम। तो इथीरियम काफ़ी प्रॉफिटेबल बिजनेस पहले भी नहीं था, काफ़ी मगजमारी करनी पड़ती थी और इथीरियम माइनिंग अब तो और लॉस में जा रही है। जो लोग माइनिंग करते हैं वो समझ पा रहे होंगे और जो बड़े खिलाड़ी हैं वो कहेंगे कि मेरा टॉपिक बकवास है। अब यहाँ पे बात करूँ मैं कि इससे क्या फ़ायदा है अपने को, वो ये है कि जो नए नए माइनर्स आ रहे थे और जो एग्जिस्टिंग माइनर्स थे उनके पास फंड्स थे, वो ग्राफिक कार्ड जो स्कैल्प कर रहे थे तो थोड़ा सा डिमांड उसकी वजह से कम हो गई है और डिमांड कम होने की वजह से और जो सप्लाई बढ़ गई है, प्री पैंडमिक लेवल की नहीं बोलूँगा, बट जो चिप शॉर्टेज चल रही थी वो एक हद तक के रिड्यूस्ड है। तो जो रिडक्शन ऑफ डिमांड की वजह से चलते थोड़ा सा सप्लाई जो है वो इम्प्रूव होती हुई दिख रही है, तो उस पर आपकी price पे काफ़ी ज़्यादा फ़र्क उसकी वजह से आया है और आप देख सकते हो कि GPU की prices उस तरीके से कम हो गई है। सेकेंड जो फैक्टर था कि GPU की prices इतनी हाई क्यों थी, वो ये थी यार कि बहुत ज़्यादा डिमांड हो गई थी। A lot of people wanted to just upgrade, क्योंकि जो टेन सीरीज़ यूज़ कर रहे थे वो भी भाई आना चाह रहे थे। Nvidia RTX का थर्टी सीरीज़ लॉन्च होने के बाद RTX twenty series एकदम ही डिसकंटिन्यू हो गया था, मार्केट में नहीं आ रहा था। एंड स्कैल्पिंग तो आप लोगों को पता ही है। तो जो सेकेंड रीज़न है चिप शॉर्टेज का, वो भी मैंने बताया कि थोड़ा सा प्री पैंडेमिक लेवल तक का नहीं पहुंचा है कि बहुत तगड़ी आपको प्रोडक्शन देखने को मिल रही है, बट थोड़ा सा इम्प्रूव हुआ है। अब जो तीसरा सबसे बड़ा रीज़न है और जो मेन रीज़न है इस वीडियो को कंटिन्यू करने का इतना लंबा, वो ये है कि जो इंटेल है वो एक नया ग्राफिक कार्ड अपना लॉन्च करने वाली है, मतलब कुछ ग्राफिक कार्ड्स लॉन्च करने वाली है जो कि लोअर एंड से लेके मिड एंड तक के जो यूज़र्स हैं, चाहे अगर सिक्सटी सिक्स हंड्रेड एक्स टी जो लोग यूज़ करते हैं या फिर थर्टी सिक्सटी टी आई तक का जो यूज़ करते हैं, वो उस लेवल के यूज़र्स के लिए Intel Arc ग्राफिक कार्ड की सीरीज़ आ रही है। इसका कोड नेम है इंटेल अल्केमिस्ट। ये जो ग्राफिक कार्ड है ये कुछ तहलका मचाएंगे क्योंकि बहुत सारे गेमर्स हैं जिनको ग्राफिक कार्ड चाहिए, ये they want to build a new PC, they want to upgrade, so they will go to Intel अगर वो एक अच्छी price पॉइंट पे मिलेगा और मीडियम रेंज में है तो it won't be going too much in that scenario. पे एकदम ही अनटेस्टेड होगा इंटेल का आर्क सिस्टम है, तो माइनिंग में जाएगा नहीं जाएगा वो तो आगे वाले मंथ्स जैसे कि जून जुलाई है उसमें आपको पता चल ही जाना है। बट यहाँ पे जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो आपको गौर करनी है वो ये है, क्या GPU की जो prices down हुई हैं सस्टेन होंगी आगे वाले महीने? मेरे हिसाब से तो नहीं होंगी। GPU की prices बढ़ भी सकती हैं, GPU की prices बहुत नीचे भी जा सकती हैं। कैसे, उसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ।
इथीरियम की price अभी डाउन है but it is just like a share market उसमें आप price कम हुई है। हो सकता है कुछ दिनों बाद एकदम ही स्काई रॉकेट हो जाए, जैसे कि 2019 में हुई थी, एकदम से बढ़ा था तो एकदम से हो सकता है बढ़ जाए बट होना नहीं चाहिए क्योंकि रशा एंड यूक्रेन की वजह से काफ़ी ग्लोबल अनसेटलमेंट हो रखा है और चाइना एंड ताइवान के बीच में भी इसी तरीके का कुछ माहौल चल रहा है। I am not sure कि चाइना और ताइवान की वजह से क्या क्या दिक्कतें होंगी सो आप खुद ही समझ सकते हो। बट जो यूक्रेन एंड रशिया की वजह से प्रॉब्लम हो रही है, उसको मैं आपको कुछ एड्रेस करूँगा। वो ये है कि नियॉन गैस प्रोड्यूस करता था यूक्रेन और रशिया जो था वो सिलिकॉन के काफ़ी मटेरियल्स बनाता था, जो कि इसके फैब्रिकेशन में हेल्प करती थी ताइवान और चाइनीज़ में जो मैन्युफैक्चरिंग होती थी इन चिप्स की। अब उसमें दिक्कत हो रही है क्योंकि वहाँ पे वॉर चल रही है। तो अब उस वजह से चिप शॉर्टेज हो सकता है, फिर से बढ़ जाए। एंड चिप एक ऐसी चीज़ है जो कि गाड़ियों से लेके आपके ग्राफिक कार्ड से लेके आपके मोबाइल तक हर चीज़ में लगती है। तो कह नहीं सकते ना इसी वजह से, इसी वजह से मैंने बोला ना आपसे कि सस्टेन करेगा कि नहीं करेगा वो देखने वाली बात है। तो I will say हो सकता है बहुत तगड़ी बढ़ जाए जीपीयू की price even without of Ethereum की वजह से भी हो सकता है ना बढ़े बट बढ़ भी सकती है। तो बड़ा ही डाइसी सिचुएशन है। I hope I wish I wish guys कि मेरे पास कोई कोई सॉलिड आंसर होता है इस चीज़ का, जो कि मैं आपको वीडियो में कह सकता। बट इस वीडियो से आपको क्या बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि अगर आपके पास अभी पैसे हैं आप ले लो, रुक सकते हो रुक जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। बट बहुत अगर ये सोच रहे हो कि साठ हज़ार का कोई ग्राफिक कार्ड है और वो तीस हज़ार में आ जाएगा, तो ऐसा नहीं होने वाला है। इसके चांसेस बहुत ही बहुत ही रेयर है। अगर हो जाए तब तो भाई फिर हर्ष और उल्लास एकदम एक अलग लेवल का फेस्टिवल मनाने वाली बात होगी। बट एकदम इतना गजब का रिडक्शन नहीं, पाँच छः हज़ार हो सकता है और कम हो जाए, but nothing more than that, हो सकता है बढ़ भी जाए। तो ये एक चीज़ है जो मैं कि शेयर करना चाह रहा था। I wish I had some better answers to you guys, but is what I have with me right now. और जून जुलाई में देखने वाली बात होगी कि इंटेल के ग्राफिक कार्ड किस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं। अगर जानना है आपको कि कैसी परफॉर्मेंस होगी, क्या चीज़ें उसमें आपको देखने को मिलेंगी, तो इस चैनल को ज़रूर Subscribe करना। और अगर ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो, कुछ इन्फॉर्मेशन, तो लाइक कर देना इस वीडियो को, और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कौन सा ग्राफिक कार्ड आप अगर अभी आज price M S R P पे एकदम से विद इन अ सेकेंड आ जाए तो कौन सा ग्राफिक कार्ड आप खरीदना पसंद करोगे। तो with that I would just like to wrap this video for now. Till we meet again, tata, bye bye and sayonara. मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care.